प्रधान मंत्री नरेन मोधी ने महारास्ट में शिवाजी महाराज की मूर्ति गिन्ने के वाकिये पर माफी मांगी। 26 अगस को सिंदु दूर्गा जीले में बनी 35 पुट की शिवाजी की मूर्ति धा गई थी। इस मूर्ति का अनावरन पिछले साल दिसंबर में प्रधान मंत्री मोधी ने ही किया था। लेकिन मूर्ति धाने के बाद विपक्ष महाराज, सरकार और भारती जन्ता पार्टी की खिलाव लगतार हमला वड़ी। इसके कारण मुख्य मंत्री एकनाज शिंदे ने भी माफी मांगी थी। नमस्तार में शेख जोया आप देख रहे हैं का नगरी में से। चाट्रपती शिवाजी महाराज जी के चन्डों में मत्तक रखकर माफी मांगता हूं। सुने मोदी क्या कुछ बोले। और यह हमारे सांसकार है कि धरती पनाते ही आज मैंने पहला काम मेरे आराज देव। चाट्रपती सिवाजी महाराज मैं उनके चरणों में सर जुका करके छमा मागने का कर रहा हूं। और इतना ही नहीं। जो जो लोग छत्रपती सिवाजी महाराज को अपने आराज देव मानते हैं। उनके दिल को जो गहरी चोट पहुची है। मैं ऐसे आराज देव की पूजा करने वालों को भी उनकी भी सर जुका करके छमा मांगता हूं। मेरे संसकार अलग है। हमारे लिए हमारे आराज देव से बड़ा कुछ नहीं होता है। सिर्फ यहीं नहीं पिये मोधी ने बताया कि जब 2013 में उन्हें प्रिधान मंतरी पत का उमितवार बनाया गया था। तो वो सबसे पहले राइगड कीले में गये थे और शिवजी की समाधी के सामने बेट कर प्रातना की थी। मूर्तिगिन्ने पर विपक्ष के हमलों को लेकर भी प्रिधान मंतरी ने जवाब दिया। अपने भाशन में विनायक दमोदार स्वारकर का जिक्र करते हुए मोधी बोले हमारे संस्कार अलग है। प्रिधान मंतरी आगे बोले स्वाराकर कि अपमान कर लोग अदालतों में जाकर लड़ाई लड़ने को तयारे। लेकिन माफी नहीं मांगते। बताते चले विपक्ष दलों ने मूर्ती डहाने के बाद सरकार को घेनना शुरू कर दिया था। एसपी सांसर सूपरिया सूले ने आरोप लगाया कि प्रितिमा जुलबाजी में बनाई गई थी। सूले ने दावा किया कि उन्होंने इस मूर्ती को बदलने की भी मांग की थी। लेकिन सरकार ने नजर अंदास कर दिया था। विपक्ष के भारी हंगामे के बाद मुख्य मंतरी एकनाश इंदे ने भी घटना पर माफी मांग थी। ऐसे तमाम और खबरों के लिए देखते रहें दनगरी निउस शुक्रिया।